तो दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा PSB batch क्या होता है, PSB batch कैसे बनता है, क्या-क्या इसमें document लगते हैं, कितनी इसमें फीस लगती है और police verification कैसे होती है दोस्तो 2023 में PSB batch बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, मैं ऐसा तरीका बताऊंगा, पूरी detail बताऊंगा, सारा खर्चा, document सब कुछ बताऊंगा, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना अगर आप एक PSB batch बनाना चाहते हैं तो नमस्कार दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्ता आशू, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल X by Z सब कुछ तो दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले आप से निवेदन करना चाहता हूँ, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब पर के बेल आइकन जरूर दबा दो, क्योंकि दोस्तो हमारे चैनल पर ट्रांस्पोर से जुड़ी, RTO स जुड़ी और ट्रैफिक डिपार्टमेंट से जुड़ी समझत परकार की जानकारी हमेशा मिलती रहती है, तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं और आपको PSB बेच के बारे में पूरी जानकारी देते हैं, तो दोस्तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, PSB चाखिर होता क्या है, काफी सारे ऐसे ड्रैवर भाई हैं जिनको नहीं पता है कि PSB बेच क्या होता है, तो दोस्तो मैं आपको बताते हूँ, जिस प्रकार से हमारा ड्रैविंग लैसेंस होता है, उसी प्रकार से, उसी कार्ड के अनुरूप ही हमारा एक PSB बेच भी बनता है और दोस्तो यह जो PSB बेच होता है, यह भी उसी अथोर्टी से बनता है, जहांसे हमारा ड्रैविंग लैसेंस बनता है, अब दोस्तो आपके मन में सवाल होगा कि यह PSB बेच की आखिर जरूरत क्यों होती है, जब हमारे पास ड्रैविंग लैसेंस है, तो हमें PSB बेच की आ गारियां हो गई इस परकार की गारियां जो सवारी सवारी को ले जाने का काम करती है इस परकार की जो गारियां होती है उनको चलाने के लिए पीएस्वी बैच की आवशक्ता होती है अगर आप लोडिंग वाली गारी चलाते हैं तो आपको पीएस्वी बैच की आवशक्ता न ड्राइविंग लैसेंस है आपके पास आईडी प्रूफ है कोई भी आपका आधार कार्ड बगारा कुछ है ठीक है वो आपको चाहिए होगा उसके बाद आप अपने जो भी नजदी की आईडी टी आर सेंटर दोस्तों मैं बता दूं आईडी टी आर क्या होता है एक मोटर ट् पर्ति में जाना है दिल्ली वाले आईडी टी आर में चले जाएंगे सरायकाले खां लोनी बुरारी कहीं पर भी आप जा सकते है ठीक है वहाँ पर जाक के आपको इसकी पीस भी बैच की फीस कटवानी पड़ेगी तो इसकी जो फीस होती है दोस्तों दिल्ली के अंदर चार किलास लगेगी जी हाँ दोस्तों फिरापकी दो दिन की किलास लगेगी दो दिन की किलास में दोस्तों एक दिन आपको ट्रैफिक रूल class ले लेते हैं दोस्तों उसके बाद कुछ दुनों के बाद आपको उसी authority में या फिर IDTR में जाना होगा वहाँ से आपको एक certificate मिलेगा जी हां दोस्तों एक certificate मिलेगा इसके बाद दोस्तों सारा काम जो आपको online करवाना एक चीज आपको offline करवानी है वह मैं आपको बताऊंगा तो दोस्तों जब वहां से आप certificate ले लेंगे उसके बाद आपको cyber cafe पे जाना है या फिर आप अपने आप भी online काम कर सकते हैं तो आप अपने आप online भी apply कर सकते हैं मैं certificate ले के आप जाएंगे cyber cafe पे और वहां PSB batch apply कर देंगे तो दोस्तों वहां पे PSB batch apply करने के आप से कम-कम 400 या 500 पर फीस ली जाएगी जो की PSB batch की plus उस cyber cafe वाले की दोनों की मिलाके 500 के असपास फीस आप से वो लेगा उसके बाद दोस्तों आप उससे कहेंगे के जितने भी document इस PSB batch apply करने में लगे हैं वो सारे के सारे document की एक एक photocopy आपने करा लेनी है और जो PSB batch आपने apply किया है उसकी fees कटवाई है उसकी परची की भी एक photocopy करवा लेंगे तो दोस्तों वो सारे document लेके अब आपको जाना है अपनी authority में जियां दोस्तों अब आपको अपनी authority में जाना है वो सारे document लेने हैं और वहाँ से आपको अपनी police verification के लिए apply करना है वहाँ पर आप जाके कहेंगे के मुझे PSB batchman apply किया है और मैं police verification कराना चाहता हूं तो दोस्तों वो एक form form देंगे वो form भर के और वो जितने भी document की copy थी वो सारी copy उसके साथ attach करके आप वहाँ पर form भर के जमा कर देंगे तो दोस्तों आपके जो document है वो सारे थाने में चले जाएंगे जो आपके कलोनी का जो थाना होता है उसमें वो सारे डोकुमेंट चले जाएंगे उसके बाद वो पुलिस वाले आपको या तो फोन कर सकते हैं या फिर आपके घर पे आ सकते हैं जो आपने एडर्स लिखवाया है अगर वो घर पे आते हैं तो आप से या आप पुलिस वेरिफिकेशन का certificate आपको मिल जाता है, ये online मिलता है, online download हो जाता है application नमबर के माध्यम से, जब आपकी पुलिस वेरिफिकेशन कम्पलीट हो जाए, आपको certificate मिल जाए, तब दोस्तों आपको उसी cyber cafe पे दुबारा से जाना है, और अपनी जो पुरानी जो PSB बैच की application आपने भरी ती, उसी को दुबारा से आपने खुल्वाना है, और खुल्वा के उसमें जो आपने पुलिस वेरिफिकेशन का certificate निकलवाया है, वो certificate अपलोड करवा देना है, जब आपका पुलिस वेरिफिकेशन का certificate उसमें upload हो जाएगा, उसके बाद जो आपका काम है, नहीं है अब आपको 15 दिन कम से कम वेट करना है जो एड्रस आपने लिखवाया है उसी एड्रस पे आपका PSV बैच बना के बेज दिया जाएगा तो दोस्तों इस फिरकार से 2023 में नई साल पे आप अपना PSV बैच बड़ी आसानी से घर बैठे ही बनवा सकते हैं तो दोस्तों जानकारी कैसी लेगी कमेंट करके मुझे जरूर बताना तो मिलते हैं किसी और जानकारी से भरपूर वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैबारत